Hello friends, welcome to YouTube channel जिसका नाम है Aadusha Investing. तो हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं mutual fund के बारे में। हमें क्यों mutual fund ख़रीदना चाहिए, mutual fund क्या होता है और कौन-कौन से best mutual fund है जिसमें आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर सकते हो, जिसमें आप टैक्स सेविंग के लिए इन्वेस्ट कर सकते हो और जिसमें आप एक वेल्थ क्रिएट करने के लिए इन्वेस्ट कर सकते हो। ओके, तो आप अगर टैक्स सेविंग करना चाहते हो, अगर आप कोई बिजनेस सॉरी आप कोई वर्किंग ऑफिस में हो जहां आप टैक्स स्लैब में आ रहे हो, तो आपको एग्जेम्पशंस के लिए भी ये हेल्प करता है। ओके, आप अगर नॉर्मल वर्किंग हो, आप ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते हो, 500 टू 1000 मंथली इन्वेस्ट करना चाहते हो एक अच्छे रिटर्न के लिए, देन ऑल्सो तुम कर सकते हो। ओके, तो वही सब आज हम डिस्कस करेंगे एक लॉन्ग टर्म व्यू के हिसाब से एंड uh, हम उस पर बताएंगे कि अर्निंग्स कैसे होते हैं। ओके, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि जो एक्चुअल में, जैसे मैंने इससे पहले वाले वीडियो में भी बताया था कि जो मैं करता हूँ वही मैं बताता हूँ। ओके, देन उसके बाद अगर लॉस मेरा तो आपका भी लॉस, मेरा प्रॉफिट तो आपका भी प्रॉफिट। ओके, सो आपके स्क्रीन के सामने दिख रहा है जो mutual fund मैंने फ़िलहाल बाय करके रखा है, जिसका इन्वेस्टमेंट वैल्यू अभी तक का मैंने इन्वेस्टमेंट है 27,000 का। ओके, एंड रिटर्न की हम बात करेंगे तो अभी तक उसने मुझे ten thousand eight sixty four point eight seven का रिटर्न दिया है, जिसका परसेंटेज वाइज होता है twenty eight point twelve percent. Okay, तो बेसिकली देखा जाए ये जब वो वॉर का सिचुएशन था तब ये मेरा forty to six, forty nine to fifty percentage था मेरा रिटर्न, बट वॉर की वजह से जो भी mutual fund मैंने बाय किया वो नीचे चला गया है। ओके, अब नीचे जाने के वजह से अब कैसा हो गया है कि अब इन्वेस्टमेंट का मेरा जो रिटर्न था वो कम हो गया है। ओके, तो सबसे बड़ी बात इसमें आप देख सकते हो कि जब भी इन्वेस्टमेंट में आपको जो रिटर्न आया रहता है और जो आपका लॉस होता है तो रिटर्न में से पहले होगा। ओके, एंड देन आपके वैल्यू पे इफेक्ट गिरेगा। तो अभी तक मैंने, मुझे देखो, मैं कोई बड़ा इन्वेस्टर नहीं हूँ। ओके, मैं एक मिडिल क्लास से बंदा हूँ जहाँ पे मैं पर मंथ मेरा ये थाउजेंड का SIP है। ओके, कोई लमसम नहीं है, कोई डायरेक्ट नहीं है, ये मेरा SIP है। ओके, जहाँ मैं इन्वेस्ट करता हूँ मंथली थाउजेंड रुपीज़। ओके, पिछले तीन साल से मैं करते आ रहा हूँ एंड टिल मतलब तीन साल होने वाले, अभी हुए नहीं है, दो साल होके गए हैं। और इसका इन्वेस्टमेंट अगर वैल्यू की बात करूँ तो twenty six nine nine eight point nine five का मैंने किया हूँ। ओके, आप देख सकते हो एक दिन पहले का जो मेरा मतलब कभी भी mutual fund में जो होता है ना रिटर्न, आज का मार्केट जब क्लोज होता है नेक्स्ट, तो नेक्स्ट डे उसका रिटर्न दिखता है। तो सो आप लोगों को मैंने अपना पोर्टफोलियो बता दिया, ओके, <clears throat> कि मैंने किस में इन्वेस्ट किया और मेरा इन्वेस्टमेंट कैसा है। तो मैं अब बताता हूँ कि मेरा फ़ंड कौन सा है। ओके, मैं किस फ़ंड में इन्वेस्ट कर रहा हूँ। फ़िलहाल मेरे अपने शेर खान के अकाउंट में कर रहा हूँ। मेरे पास आप बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स है जहाँ ये कर सकते हो। आप ज़ीरोधा का कॉइन ऐप है, आप वहाँ कर सकते हो। बहुत सारे ऐप्स में ऑलरेडी mutual fund है, जैसे फ़ोनपे वहाँ पे भी है, वहाँ पे भी है। तो इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन हर एक प्लेटफॉर्म पे ओपन है ये, तो आप इजीली जा सकते हो और कर सकते हो। ओके, तो अगर मैं बात करूँ मेरे फ़ंड के बारे में तो आ, मैं फ़ंड्स में जा रहा हूँ। ओके, तो मेरा फ़ंड है Mirae asset. Okay, Mirae assets. Okay, अगर मैं मीराए एसेट्स की बात करूँ तो मीराए एसेट्स में इतने सारे फंड्स हैं। ओके, एंड एक बात कि आप कभी भी अगर बाय करने जाओगे तो एक फ़ंड आपको नहीं मिलेगा। सो आप देख सकते हो मीराए एसेट्स के कितने सारे स्कीम्स फंड्स अवेलेबल है हमारे पास। Okay, all Mirae asset scheme, Mirae asset debt scheme, Mirae assets equity equity scheme, hybrid scheme, तो ये सब अदर स्कीम ये सब होते क्या है। ओके, तो ये हर एक जैसे कि मीराए एसेट्स में हर एक डिवाइडेड है, कोई इक्विटीज़ में कर रहा है, कोई डेप्थ का स्कीम है, कोई हाइब्रिड, हाइब्रिड मतलब वो इतना एग्रेसिव रहता है कि आपको शॉर्ट टर्म में एक अच्छा रिटर्न देता है। हाइब्रिड मतलब मिक्सअप रहते हैं जो एकदम टॉप इंडस्ट्रीज़ रहते हैं, जैसे एक बैंक का ले लिया, ओके, कोई आईटी का एकदम स्ट्रॉन्ग शेयर है, कोई मेटल का ले लिया, कोई स्टील्स के ले लिए, कोई सीमेंट का ले लिया, तो ये हाइब्रिड हो गया। मिक्सअप जो बनता है वो हाइब्रिड रहता है। ओके, तो अभी मेरा जो करंट है, जैसे कि मैंने बोला कि इसमें बहुत सारे फंड्स रहते हैं जो टैक्स सेविंग फंड्स रहते हैं, एसेट इक्विटी सेविंग स्कीम रहते हैं। तो मेरा जो फंड है वो है Mirae assets E L S S. Okay, अगर मैं E L S S, E L S S होता क्या है, ये, ये टैक्स सेविंग फंड्स रहते हैं। आप ज़रूरी नहीं मेराई में ही है, कौन से भी फंड उठा के देख लो, अगर आप उसमें ई एल एस ले रहे हो, ई एल एस एस, तो आप टैक्स सेविंग फंड ले रहे हो। ओके, उसके अंदर भी दो चीज़ें हैं। ओके, अगर आप लेने के बाद उसके अंदर भी दो चीज़ें हैं, तो अभी आप देख सकते हो स्क्रीन पे मेरे जो मेरा करंट होल्डिंग है Mirae asset tax saving fund growth, जिसका एन ए वी है thirty one point four eight six zero और ये एक 5 स्टार रेटिंग फंड्स है। ओके, हर एक फंड्स को रेटिंग मिलता है, जैसे कि 2 रेटिंग, 3 रेटिंग, तो आप देख सकते हो स्क्रीन पे ये 5 रेटिंग फंड है। और इसके नीचे का भी जो फंड है Mirae assets tax saving fund I D C W, वो भी एक 5 स्टार रेटिंग स्कीम है। ओके, साइड में आपको 1 ईयर का रिटर्न दिख रहा है एंड 3 ईयर का रिटर्न दिख रहा है। ओके, रिटर्न के साथ यहाँ पे दिख रहा है। तो बेसिकली मेरा भी जो आप देख रहे हो 28% का रिटर्न, वो मेरे फ़िलहाल 3 साल का था। तो मैं मतलब आप एक अच्छा अमाउंट अभी फ़िलहाल अपने कैपेसिटी के हिसाब से आपको करना है। अगर आ, मैं 1000 का कर रहा हूँ, मगर आपकी कैपेसिटी अच्छी है 5000 का करना है, तो अगर वही 5000 आप किए होते, जैसे अभी मैंने 1000 का किया तो मेरा thirty six around thirty thirty six thousand, thirty seven thousand हुआ। ओके, क्यों? 3 ईयर में। अगर वही आप 5000 करोगे तो 5000 का 1 ईयर का हो जाता है वो कितना, sixty thousand, one twenty thousand, <coughs> Okay, one lakh twenty and उसमें सिक्सटी डालेंगे, वन लाख एटी का इन्वेस्टमेंट हुआ एंड उस पर आप twenty eight to thirty percent आपका रिटर्न रह जाएगा। ओके, तो इस तरीके से ये वर्क होता है। तो मेरा जो करंट होल्डिंग है, मेरा एसेट्स देख सकते हो, जहाँ पे मैं अगर इसके फंड डिटेल्स में जाऊँ तो यहाँ पे मेरा एन ए वी है thirty one point four eight six zero. Okay, तो ये एन ए वी क्या होता है? एन ए वी ये होता है कि जो भी मैं बाई करूँगा, सपोज़ मैं थाउजेंड रुपीज़ का जो मैं हर मंथ बाई कर रहा हूँ उसका एन ए वी है थर्टी वन, तो thousand divide by thirty one point four eight six zero, तो जितना भी एन ए वी डिवाइड करने के बाद आएगा तो वो मंथ के लिए मेरा एन ए वी ये हुआ। तो बहुत लोगों का क्वेश्चन कैसा रहता है कि ये कब बाई करना चाहिए, ओके, मतलब जब मार्केट अप रहता है तब या मार्केट डाउन है तब। तो बेसिकली जब ये मार्केट डाउन रहता है तब एक अच्छा अपॉर्चुनिटी रहता है बाई करने के लिए। ओके, तो भी आप देख सकते थे वॉर के टाइम, अभी यूक्रेन एंड रशिया का जब वॉर का सिचुएशन था तब अगर ये thirty one point four eight six zero में अभी है तो उस टाइम पे ये गिर गया होगा, तो उस टाइम पे आप बाई करते तो आपको और अच्छा बेनिफिट मिलता। ओके, तो इसी तरीके से आज हम डिस्कस करने वाले हैं mutual funds के बारे में। Mutual fund होता क्या है, जैसे स्टार्टिंग में बताया मैंने अपने करंट होल्डिंग्स आपको बता दिए। ओके, मैं कर रहा हूँ इसलिए मैं आपको भी सजेस्ट कर रहा हूँ और आपके सामने प्रूफ है रिटर्न के साथ। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले Mutual fund के बारे में देखते हैं, फिर हम देखेंगे टॉप mutual funds जहाँ पे आप इन्वेस्ट कर सकते हो टैक्स सेविंग के लिए, नॉर्मल ग्रोथ के लिए। ओके, सो अब हम आ गए हैं वैल्यू रिसर्च के वेबसाइट पे। तो ये एक फ्री वेबसाइट है, कोई कॉस्ट नहीं है इसका, कोई भी जाके आप भी इजीली जाके रिसर्च कर सकते हो इसके ऊपर। ओके, तो जैसे कि आप ये थ्री डॉट से यहाँ पे, यहाँ पे जाओगे तो यहाँ पे जाने के बाद आपको दिखेगा stocks, stocks and funds. Funds में आप क्लिक करो तो आपको ऑप्शन आते हैं, तीन ऑप्शन आते हैं। एक get regular income funds, growth मतलब जो वेल्थ बनाने का ग्रोथ है, और टैक्स सेविंग का, तीन ऑप्शंस है। तो ओके, तो बेसिकली हम तीनों में से देखेंगे। तो फर्स्ट हम पहले टैक्स सेविंग की बात करते हैं और वहाँ ओपन करते हैं। ओके, तो टैक्स सेविंग में जब मैंने ओपन किया तो यहाँ पे दो है, डायरेक्ट एंड रेगुलर। तो हमें रेगुलर देखना है। ओके, डायरेक्ट एंड रेगुलर दो देख यहाँ पे। तो बेसिकली देख सकते हो कि यहाँ पे, यहाँ पे नाम है, ओके, यहाँ पे नाम है इनका और यहाँ पे उनका रेटिंग दिया हुआ है। तो हमने जो देखा था हमारा मिराए एसेट्स था वो 5 स्टार रेटिंग था। ओके, तो हम पहले चेक करते हैं मिराए एसेट्स का स्टॉ फंड एंड then हम आ, उसका डिटेल्स देखते हैं। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हो Mirae asset tax saver fund, Mirae asset tax saver fund regular and direct. तो हमारा तो रेगुलर था। सो तब हम आ गए हैं Mirae assets tax saver fund regular growth. Okay, अभी फंड के बारे में हम पूरा डिटेल देखेंगे।
ओके, तो पहले एक एग्जांपल इन्होंने दिया है, वैल्यू रिसर्च वाले ने लोग ने एक एग्जांपल दिया है। उन्होंने क्या बोला, वन लाख इन्वेस्टमेंट अगर किया रहता ग्रोन टू, अगर एक साल पहले आपने किया रहता, देखो worth investment for last one year, तो आप लोग एक बाईस मिलता। ओके, तो अगर मंथली SIP करते आप, okay, monthly S I P ten thousand का करते और एक साल के लिए करते तो कितना मिला होता है आपको, वन लाख ट्वेंटी सेवन, पाँच हज़ार ज़्यादा। ओके, ऐसा क्यों? ओके, अब मैं बताता हूँ। मैंने जब ये वन लाख इन्वेस्ट किया तब मार्केट सपोज निफ्टी, निफ्टी का एक एग्जांपल लेता हूँ, था फिफ्टीन थाउजेंड में। ओके, तब मैंने एक वन लाख इन्वेस्टमेंट किया इसके अंदर, तो वो लमसम था। मैंने जैसे बोला दो टाइप्स के होते हैं, एक SIP होता है, एक लमसम होता है। तो ये लमसम मैंने एक साथ वन लाख रुपीज़ डाल दिए एंड वहाँ पे मुझे एक साल बाद उस, उस अमाउंट पे जो भी मेरा इंटरेस्ट, जो भी मेरा गेन हुआ वो one, one point twenty two lakhs का हुआ। बट अगर मैं यही टेन थाउजेंड का SIP करूँ तो सपोज़ मैंने पंद्रह हज़ार था मार्केट, उस टाइम पे मैंने ख़रीदा इसे, पहला, पहला, पहले मंथ में मैंने टेन थाउजेंड का ख़रीदा और उस टाइम पे एन ए वी वैल्यू था सपोज़ ट्वेंटी वन रुपीज़। ओके, तो मैंने ट्वेंटी वन के भाव पे दस हज़ार इन्वेस्ट किया था। नेक्स्ट मंथ जब आया तो वो हो गया ट्वेंटी, ओके, ट्वेंटी हो गया, तो ट्वेंटी हो गया तो मुझे एक, एक रुपया और कम एन ए वी मिला, मतलब ट्वेंटी के हिसाब से एन ए वी मिला, तो मेरा और पॉइंट बढ़ गया। बट जब मैंने वन लाख इन्वेस्ट किया था उस टाइम पे ट्वेंटी वन ही था। तो डिफरेंस ये है कि जब मैंने इन्वेस्ट किया वो मेरा एक फिक्स एन ए वी पे इन्वेस्ट हुआ था, बट जब मैं मंथली करूँगा तो मेरा एन ए वी फिक्स नहीं रहेगा, वो फ्लक्चुएट होगा एज़ पर मार्केट के हिसाब से। तो उसमें बोलते हैं ना, जो फ्लक्चुएट होता है उसमें ज़्यादा फ़ायदा है। ओके, या ये हो सकता है जब तुमने इन्वेस्ट किया है वन लाख तो उस टाइम पे मार्केट पूरा क्रैश हो गया, गिर गया, देन आपको ये फ़ायदा देगा, क्योंकि उसके बाद मार्केट डबल स्पीड में उठता है। ओके, तब आपको ये फ़ायदा देगा। बट ऐसे सिचुएशन के जब मार्केट स्टेबल है उस टाइम पे फिक्स इन्वेस्टमेंट करने का एडवाइस मैं नहीं दूंगा, आप SIP ही करो, वो बेटर रहेगा। ओके, तो चलिए देखते पहले नीचे इस, इस फंड के बारे में। When you invest for five year or more, you can expect gain that comfortably beat the inflation rate as well as return for fixed income option. Okay, तो ये लाइन का मतलब ये है कि अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हो तो पाँच साल के लिए मिनिमम पाँच साल तो करना ही करना, तभी आप जो उससे फ़ायदा होगा ना तो उसका इन्फ्लेशन को बीट कर पाओगे और आपको जो एफडी रहता है ना, एफडी फिक्स इनकम वगैरह सब रखते वो उससे ज़्यादा मिलेगा। Okay, in addition there is a tax benefit under section eighty C of Indian income tax law.
Investment up to rupees one point five lakh in a financial year is eligible security such, uh, such as this fund are exempt from tax. Okay, तो बेसिकली अगर आप, जैसे मैंने बोला, आप कोई ऑफिस में वर्क करते हो और आप टैक्स स्लैब में आ रहे हो तो वहाँ पे आपको थोड़ा टैक्स कंसेशन मिलने के लिए आप अगर इसमें E L S, E L S S में इन्वेस्ट करते हो तो आप eighty C under act, act, act eighty C में आप दिखा सकते हो एंड आपको थोड़ा टैक्स एग्जम्पशन मिल सकता है। ओके, तो आगे देखते हैं। But be prepared for ups and down in your investment value along the way. Also note that you cannot withdraw your money from this fund before completing 3 year from the date of investment. Okay, तो जब भी आप ई एल एस एस में इन्वेस्ट करोगे तो आपको एक बात याद रखना है, आपका हर एक इंस्टॉलमेंट, ओके, हर एक इंस्टॉलमेंट 3 इयर्स के लिए लॉक हो जाएगा। ओके, 3 इयर्स के लॉक हो जाएगा एंड थ्री, तीन साल के बाद ही आप उसको विड्रॉ कर पाओगे। तो 3 साल के बाद विड्रॉ कर पाओगे तो इसका मतलब ये नहीं कि 3 साल के जो लास्ट महीना भरा वो भी विड्रॉ होगा, नहीं होगा। ओके, जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, मैंने पहला इंस्टॉलमेंट भरा, ओके, ये मंथ में मैंने मंथ ऑफ अप्रैल चल रहा है, मैंने पहला इंस्टॉलमेंट भरा, ये इंस्टॉलमेंट मेरा 3 साल के लिए लॉक हो गया। ओके, मई में आया एंड मई में मैंने अपना सेकेंड इंस्टॉलमेंट दिया, अगेन सेकेंड इंस्टॉलमेंट वो डेट से 3 साल के लिए लॉक हो गया। सपोज जून में आया, थर्ड इंस्टॉलमेंट भरा एंड जून का इंस्टॉलमेंट उस डेट से 3 साल के लिए लॉक हो गया। ओके, तो हर एक इंस्टॉलमेंट 3 साल के लिए लॉक होगा। अब बोलोगे आप अगर आपको विड्रॉ करना रहेगा तो कब कैसे करोगे? सपोज़ मैंने 5 साल का मैंने किया, 5 साल के बाद ऑलमोस्ट 3 साल मुझे वेट करना है ताकि मेरा पूरा अमाउंट मुझे रिटर्न मिले। अगर मुझे मेरा पूरा अमाउंट मुझे रिटर्न चाहिए तो मुझे अगर भरने के बाद 3 साल वेट करना पड़ेगा, देन ओनली आपको पूरा रिटर्न मिलेगा, वरना जितना भी रहेगा, जितना 3 साल कंप्लीट हो गया रहेगा वही अमाउंट आपको विड्रॉ होगा। ओके, तो ये ई एल एस एस में एक रूल है जो एक सबको फॉलो करना पड़ता है। Like for all equity fund you must invest only through the SIP route. जैसे कि मैंने बोला था SIP में फ़ायदा है, ना कि लमसम इन्वेस्टमेंट में फ़ायदा है। ओके, इसमें वार्निंग भी है, do not invest in this और any other E L S if you need to redeem your investment in less than 5 year. तो यहाँ पे क्लियरली बोला है कि अगर आपको एक साल के अंदर, एक साल के अंदर आपको रिटर्न निकालना है तो ई एल एस एस में मत डालना। आपके सामने मैंने दिखाया था बहुत सारे अदर फंड्स थे, हाइब्रिड फंड, फंड्स थे, उसके अंदर डालो, आप निकाल सकते हो ईजिली।
टैक्सेबिलिटी ऑफ अर्निंग्स भी देख लेते हैं, अगर आप अर्न करते हो तो कितना टैक्स लगेगा। तो देख लिए, एक सबसे बड़ा मार्केट में ये बात याद रखना कि टैक्स और ब्रोकरेज कितना पे कर रहे हो ये सब आपको मालूम रहना चाहिए कि आपका ब्रोकर कितना ले रहा है, आपका टैक्सेस कितना कट रहा है, देन ही आप एक अच्छे इन्वेस्टर हो, वरना नहीं हो। क्योंकि आप जितना कमाओगे नहीं यार उतना टैक्सेस में भरोगे तो कोई सेंस नहीं बनता आपका टाइम, एफर्ट्स एंड बोलते हैं ना दिन आपका देके। ओके, तो अभी देखते हैं अगर कैपिटल गेन हुआ तो क्या रहता है। Okay, if the mutual fund in units are sold after 1 year from the date of investment, gains up to 1 lakh in financial year are exempt from tax. Okay, gain over 1 lakh are tax at the rate of 10%। अब मैं आपको ये समझाता हूँ। तो mutual fund में जब भी आप कुछ यूनिट सोल्ड करते हो, सपोज मैंने एक यूनिट, अ, 2020 में, अ, 21 में ख़रीदा था, 22 में जैन में मैं उसे बेच रहा हूँ, तो मुझे एक साल हो गया। ओके, किसी भी सोल्ड के लिए after 1 year from the date of investment then only आपका ये टैक्सेबल में, मतलब 1 लाख के ऊपर रहा, 1 लाख के ऊपर रहा तो आपको 10% लगेगा एंड बिलो 1 लाख आपको फ्री रहेगा, कोई टैक्सेस नहीं रहेगा। ओके, तो gain over 1 lakh are taxed at the rate of 10%। Okay, तो अगर आप बोलोगे मेरा, मेरा अगर, अ, इन्वेस्टमेंट के ऊपर मेरा one lakh, one lakh ten thousand का प्रॉफिट है, तो मेरा 10% 1 लाख टेन थाउजेंड पे लगेगा? नहीं, आपका टैक्स लगेगा 10,000 पे, क्योंकि वो ओवर मतलब 1 लाख के ऊपर का प्रॉफिट, 1 लाख के ऊपर चाहे वो 10,000 रहे, 5,000 रहे या चाहे 100 रुपया ही रहे, बट वो 1 लाख के ऊपर है तो वो उस पर 10% लगेगा, ना कि पूरे 1 लाख पे लगेगा। ठीक है, ये क्लियर है point. If the mutual fund units are sold within 1 year from the date of investment, entire amount of gain is taxed at the rate of 10%. Okay, sorry, 15%. तो अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट एक साल के अंदर बेच रहे हो, ओके, एक साल के अंदर बेच रहे हो एंड उस पर आपने अगर फ़ायदा कमाया है तो आप 15% से आप उसका टैक्स उन लोग चार्ज करेंगे, टैक्सेबल रहेगा वो। ओके, तो फ़ायदा वही है ना, एक साल के बाद टेन परसेंट, 10% मिल रहा है, 10% एंड अगर वो, अ, 10% अगर एक साल के अंदर बेच रहे तो 15% पे करना पड़ेगा। Okay, last point, no taxes is to be paid as long as you continues to hold the unit. Okay, आप जब तक होल्ड करते हो उस पर कोई टैक्सेस नहीं है। अगर होल्ड मतलब बेच दिया देन ओनली आपको टैक्सेस पे करना, वरना जब तक होल्ड है होल्डिंग पीरियड्स का कोई टैक्सेस नहीं है। जब सेल करोगे देन ओनली आपको टैक्सेस पे करना है।
डिविडेंड्स के बारे में बात करते हैं। Okay, dividends are added to the income of the investor and taxed according to their respective tax slab. Further, if an investor dividend income exceeds 5000 in a financial year, the fund house also deduct the TDS on 10%, 10% before distributing the dividend. Okay, तो बेसिकली अगर आप जैसे कि ये जो mutual fund वाले रहते हैं वो इन्वेस्ट कहाँ करते हैं, हम SIP करें, लमसम करें, कुछ भी करें, हम उन्हें फंड देते हैं तो वो इन्वेस्ट करते हैं शेयर्स, शेयर्स में, वो शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं। जब शेयर्स डिविडेंड देता है तो उन, उनका बोलने का मतलब है अगर आप पाँच हज़ार का ऊपर का पाँच हज़ार एग्जिस्ट करते हो फाइनेंशियल ईयर में आपका डिविडेंड से गेन, देन आपको उस पर टेन परसेंट का टीडीएस लगेगा before distributing the dividend. Dividend देने से पहले आपको ये लगेगा। ओके, तो डिविडेंड भी क्लियर हो गया, टैक्स क्लियर हो गया। ओके, तो यहाँ पे सब पॉइंट्स है। ओके, हम बेसिकली हर एक पॉइंट को इन डेप्थ देखेंगे। तो पहला पॉइंट प्रीमियम कवरेज, ये वैल्यू रिसर्च का अगर मैंने प्रीमियम लूँगा देन ओनली ये कवर होगा। तो भी फ़िलहाल हम कोई प्रीमियम कवरेज नहीं लिए है तो हम ये पॉइंट रिव्यू नहीं करेंगे। एंड मैं किसी को एडवाइस भी नहीं दूँगा कि आप जाके इसका कोई प्रीमियम, प्रीमियम चार्जेस भर के इसका मेंबर बनो। ओके, इसके उसके अलावा ही इसके ऊपर बहुत बाकी वेल इनफ डिटेल्स दिया हुआ है जो एक रीड करके आपको एक नॉलेज मिल सकता है। ओके, देन हम क्लिक करते हैं बेसिक डिटेल्स में। ओके, तो, अ, फ़िलहाल changes, changes from previous N A V as of eighth April. Okay, eighth April हमारा लास्ट ट्रेडिंग सेशन था। ओके, फ्राइडे, तो फ्राइडे के दिन इसका चेंजेस कितना हुआ था, zero point eight one percent का। ओके, जैसे कि ग्रोथ मैंने एन ए वी बताया था, वो ग्रोथ का मतलब एन ए वी है यहाँ पे thirty one point four eight six zero. I D C W है twenty one four zero five zero. Okay, अगर फंड हाउस की बात करें तो कौन सा फंड हम लोग देख रहे हैं, Mirae assets mutual fund. Okay, ये लॉन्च कब हुआ था, ट्वेंटी एट दिसंबर को लॉन्च हुआ था। रिटर्न सिंस लॉन्च ट्वेंटी परसेंट, तो काफ़ी अच्छा रिटर्न है। पाँच छः सात साल का ये इसने ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न दिया है, नॉट बैड। बेंचमार्क क्या है, निफ्टी फाइव हंड्रेड ट्राई। रिस्कोमीटर क्या है, very high. Okay, very high क्यों है, जो इस पे फंड्स हम डिटेल देखेंगे वो काफ़ी एग्रेसिव है एंड बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स, मतलब मूवमेंट बहुत ज़्यादा है, इसलिए वो वेरी हाई पे है। ओके, कंपनी का एसेट्स का वैल्यू की अगर बात करें तो वो है ten thousand eight hundred and two crore का, ट्वेंटी एट फेब ट्वेंटी ट्वेंटी तक का ही वैल्यूएशन है। ओके, एक्सपेंस रेशियो का बात करें तो one point eighty percent as of Feb twenty twenty two. Risk grade below average, तो रिस्क का जो ग्रेड है बिलो एवरेज से बिलो है। रिटर्न ग्रेड हाई, रिटर्न के चांसेस, रिटर्न का ग्रेड हाई है। टर्नओवर सिक्सटी एट परसेंट का इनका टर्नओवर है। ओके, ओके, अब इसमें आप इन्वेस्टमेंट कितना कर सकते हो, मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना है, एडिशनल इन्वेस्टमेंट कितना कर सकते हो, Minimum S I P investment कितना है। ओके, आप 500 भी इन्वेस्ट कर सकते हो और उस पर ऐड भी कर सकते हो। एंड मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो है 500 का रहेगा, चाहे वो SIP करो चाहे लमसम करो कुछ भी करो, आपको 500 मिनिमम है। Okay, minimum number of cheques 5, minimum withdrawal 500, minimum balance कुछ नहीं, लॉक इन पीरियड है 3 इयर्स का जैसे हमने ऊपर। ओके, और एग्जिट, एग्जिट लोड ज़ीरो है, कोई चार्जेस नहीं। एग्जिट लोड में जो भी तुम्हारा टैक्स रहेगा वो आपको देना ही पड़ेगा। ओके, मोस्ट रिसेंट डिविडेंड, अब भी इन्होंने I D C W ने फोर्टीन मार्च 2022 को one point seven five double zero का डिविडेंड अनाउंस किया और फंड, फंड्स में ऐड होते जाता है और ये फंड्स में ही ऐड हो जाता था अमाउंट। ओके, इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी की बात करें, this schemes to generate long term capital appreciation from a diversified portfolio predominantly equity and equity related instruments. Okay, तो ये था बेसिक। अब इसके परफॉर्मेंस की बात करते हैं, ये परफॉर्म कैसा कर रहा है। ओके, तो ट्रेलिंग रिटर्न मतलब प्रॉफिट जो अगेन अगेन कैरी फॉरवर्ड हो जाता है, ट्रेल ट्रेल होते रहता है। रोलिंग रिटर्न भी सेम एज वैसे ही है जो ये न्यू इन्होंने लॉन्च किया है। ओके, SIP रिटर्न है, डिस्क्रिएट पीरियड है, तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, हर एक टर्म्स नए यूज़ किया बट एट द एंड काम एक ही है। ओके, SIP हम बेसिकली हम देख रहे हैं SIP रिटर्न के बारे में। ओके, हम SIP पे क्लिक करते हैं। ओके, आप देख सकते हो अगर <clears throat> थाउजेंड इन्वेस्ट होता है start date from March April से एंड डेट मार्च अप्रैल एक साल के लिए, तो आप देख सकते हो ये जो ब्लू लाइन है वो निफ्टी की लाइन है। ओके, एंड जो ग्रे ग्रे लाइन है वो है हमारा इन्वेस्टमेंट। ओके, तो आप देख सकते हो निफ्टी के अबो ही ये गया है। ओके, निफ्टी के अबो ही ट्रेड हो रहा है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि ये अपने निफ्टी बैंक निफ्टी के ऊपर ट्रेड होता है। अगर हम ट्रेलिंग रिटर्न्स की बात करें तो Mirae asset tax saver regular, जैसे हमने देखा था रेगुलर था और डायरेक्ट था, दो था। तो रेगुलर में ईयर टू डेट अगर हम बात करें ईयर टू डेट के तो zero point six five, one day का जैसे हमने प्रीवियस डे का चेंजेस देखा था zero point eight one and one, one week के one point eight three. Okay, उसी तरीके से मंथ का है eleven point six six, three month का माइनस में था। थ्री मंथ पिछला इसीलिए लूँगा क्योंकि थोड़ा अप्स एंड डाउन्स में मार्केट था तो इसलिए माइनस में दिया। सिक्स मंथ का भी वही है, वन ईयर का twenty twenty two point, sorry, twenty two point twenty है, थ्री इयर्स का twenty one point fifty eight है, फाइव इयर्स का एटीन पॉइंट थर्टी नाइन है। ओके, तो बेसिकली ये ए, ए, पूरा एवरेज आउट होके जैसा, जैसे हमने देखा था ऊपर ट्वेंटी परसेंट का इसने मिनिमम रिटर्न दिया है पिछले 2015 से। S N P B S E five hundred try का रिटर्न है two point seven eight, zero point nine four, कंपैरिजन है, ओके, ये कंपैरिजन है, आप देख सकते हो कि ये बहुत ही अच्छा ही गया है, नॉट बैड. ओके, रिटर्न के मामले में कभी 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 ये ऊपर रहा है, कभी नीचे रहा है। ओके, इक्विटी ई एल एस की बात करें तो ई एल एस भी सेम उसी तरीके से रहा है। Rank with category 18, number of funds in category 36। Okay, इसके पास टोटल 36 कैटेगरी का फंड्स है। ओके, तो हम फंड्स भी देखेंगे इसके कौन से कौन से फंड्स है। अगर पीयर कंपैरिजन करें, सेम ऐसे काम और कौन सी कंपनियां करती है, तो हमारा एक Mirae assets tax saving fund तो है ही है, Axis long term equity fund जो 4 स्टार है, ओके, स्टार्स रेटिंग भी देखते जाओ, ओके, जो 2009 नाइन से आया है। डीएसपी टैक्स फंड जिसका 4 स्टार है, जो जैन 2007 से आया है। IDFC tax advance ELSS fund जिसका 4 स्टार है, जो दिसंबर 8 से आया है मार्केट में। Canara Robeco equity tax saving fund जो 5 स्टार है, जो 93 से है, ओके, 5 स्टार है 93 से, तो काफ़ी अच्छा फंड है। इसमें भी आप देख सकते हो, अगर आपको इसका रिव्यू करो एंड अगेन अगर लेना रहे तो आप इजीली ले सकते हो। ओके, अब अगर हम बात करें इसके बेस्ट एंड वर्स्ट परफॉर्मेंस की, ओके, तो देख सकते हो हम लोग पूरा रिव्यू कर रहे हैं performance wise, fund wise, each and everything, तो आपको लेने में जाके कोई भी प्रॉब्लम ना हो। सो, अब हम रिव्यू करते हैं इसके बेस्ट एंड वर्स्ट परफॉर्मेंस की। ओके, तो वो डिवाइडेड है week, month, quarter and yearly. Okay, अगर बेस्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो एक वीक में उसने ten point thirty three percentage का दिया था, जो वीक नीचे दिया हुआ है मार्च से लेके thirty first March, thirty twenty four से थर्टी फर्स्ट मार्च का ट्वेंटी ट्वेंटी का। मंथ की बात करें तो ट्वेंटी थ्री मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी से twenty two April twenty twenty two तक का। एंड क्वार्टर का उसी तरीके से थर्टी सेवन टू पर ट्वेंटी टू का परसेंट का रिटर्न है। एंड ईयर की बात करें तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट का ज़ीरो पॉइंट टू का रिटर्न है। एंड वर्स्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो वीक में जो इसका सेवनटीन पॉइंट सिक्सटी टू रहा है मार्च के ही वीक में, एंड मंथ में thirty six point ninety six, quarter में थर्टी सिक्स एंड ईयर में ट्वेंटी नाइन पॉइंट नाइन सिक्स का इसका बेस्ट एंड वर्स्ट परफॉर्मेंस है। अभी रिस्क मेजर्स की बात करते हैं। Okay, so Mirae assets tax saver regular G. Okay, तो रिस्क मैटर अगर मेरा बोलो तो एज अ लॉन्ग टर्म मुझे नहीं लगता इतना ये सब कैटेगरी हमें देखना चाहिए। ओके, तो बेसिकली हम देखते हैं कि इसके पोर्टफोलियो क्या है, ओके, फंड मैनेजर क्या करता है एंड न्यूज़ एंड एनालिटिक्स के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। तो हम पोर्टफोलियो की बात करते हैं।
तो आप देख सकते हो जो इसमें एसेट एलोकेशन है जो इक्विटीज़ में ही खाली है। ओके, इक्विटीज़ में जो है पूरा जो ब्लू वाला सर्कल है वो पूरा इक्विटीज़ में। ओके, तो मेजरली इनके पास इक्विटीज़ है जो ऑलमोस्ट इनका पूरा कवर कर दे रहा है। अब हम बात करते हैं कॉन्सेंट्रेशन एंड वैल्यूएशन के बारे में। नंबर ऑफ स्टॉक्स कितने हैं? 64। ओके, उसमें से जो, जो, जो टॉप 10 स्टॉक्स है ना जो ये फंड होल्ड करता है वो रिटर्न दे रहे हैं 47.05 का, और उसमें से टॉप 3 है जो दे रहे, टॉप 10 में से 47 है, बट उसमें जो टॉप 5 है वो 33 दे रहे हैं एंड टॉप 3 55.84 दे रहे हैं। ओके, तो ये नहीं तो आप देखोगे 100 के ऊपर होता है, वो नहीं हो रहा है। आप देखो टॉप 10 इतना दे रहे हैं, टॉप 5 इतना दे रहे हैं एंड टॉप 3 दे रहे हैं इतना। पोर्टफोलियो पीवी रेशियो की बात करें 3.22 है, पोर्टफोलियो पी रेशियो की बात करें तो 20.79 जो काफ़ी अच्छा है। अब हम आगे बात करते हैं portfolio aggregates. Average market capital इसका है okay one lakh sixty four thousand eight hundred and eight hundred and eighty seven. Category है इनके पास one thirty four two thirty one okay crore में। ओके, जायंट में परसेंटेज की बात करें तो 60.42 है, कैटेगरी है 54.24। लार्ज में अगर परसेंटेज की बात करें तो 16.28 है, 15.29। मिड में बात करें तो 17.02 है, 23.39। स्मॉल में बात करें तो 6.07, 7.45। अब ये लार्ज मिड स्मॉल क्या है? ये फंड्स के टाइप है, large funds, small funds and mid, mid cap funds, ये सब फंड्स है। ओके, टेनी का 0.24 है। ओके, अभी हम बात करते हैं इसके फ़िलहाल ये वैल्यू रिसर्च फंड्स के बारे में, मीरा एसेट्स के। अगर हम अगर बात करें यहाँ पे आप देख सकते हो चार्ट में जो पैटर्न कैंडलस्टिक चार्ट है उसके अंदर ब्लू वाली जो है ना Mira, Mirae asset tax share fund regular, regular का है एंड इक्विटीज़ में जो है ई एल एस एस है। तो देख सकते हो जो रेगुलर के और ई एल एस एस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ये हमेशा थोड़ा नीचे ही रहेगा क्योंकि ये आपको एक अलग बेनिफिट दे रहा है इस रीज़न से। ओके, अब इसके टॉप होल्डिंग्स देख लेते हैं, जैसे टॉप 3 टॉप 5 थे ना वो देखते हैं। तो H D F C bank, okay, H D F C bank जो जिसकी पी, पी की बात करें हम और रिटर्न्स की बात करते हैं, ओके, हाई एंड लो की बात करेंगे। ओके, एच डी एफ सी ने कितना 10.37 का हाई दिया है एंड 7.57 का लो, और टोटल एसेट्स कितने हैं 7.57। इन्फोसिस का 7.50, टोटल परसेंटेज ऑफ एसेट्स कितना होल्ड करता है फंड ये देखते हैं, ठीक है। आई सी आई सी आई का भी 7.36 है, रिलायंस इंडस्ट्री का 0.08, okay, Axis bank zero, sorry five, four point fifty three, State Bank of India 3.77, T C S 3.0, L N T है 2.52।
H C L technology, Tata steel, H D F C, I T C, Maruti Suzuki, J K cement, Mphasis, Torrent, Gujarat state Petronet, Ambuja cement, Britannia, H D F C life insurance, Tata Motors, Max finance service, Hindustan Unilever, Orient Electric. तो ये सब इतने सारे स्टॉक्स है। तो आपको मैं सिंपल सा एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि आपको क्या लगता है कि इतने बड़े बड़े स्टॉक्स है तो एक भी बैड रिटर्न देगा क्या मुझे आज के दस साल बाद? नहीं, मुझे पॉसिबिलिटी ही नहीं लग रही है। ओके, स्टेट बैंक ऑलरेडी एक बड़ा बैंक है, एक्सिस प्राइवेट बैंक है, I C I C bank, H D F C bank, I T companies के शेयर्स है। तो बहुत ही अच्छा इन्वेस्टमेंट है जो banks Indus banks and IT sectors में डिवाइडेड है और उसके अलावा भी इनका होल्डिंग्स है। तो ये काफ़ी मतलब इनका इन्वेस्टमेंट काफ़ी अच्छा है। तो इन्वेस्टमेंट अच्छा कब होता है? जब एक अच्छा फंड मैनेजर होता है। ओके, क्योंकि आपका पूरा पैसा जो ग्रो करने का काम रहता है वो किसके हाथ में है? जो फंड मैनेजर रहता है उसके हाथ में। ओके, तो फंड मैनेजर देखते हैं फंड मैनेजर कौन है इस फंड का एंड उसका एक्सपीरियंस क्या है, पहले क्या करता था। ओके, तो हम बात करते हैं नीलेश सुराना सिंस ट्वेंटी नवंबर 2015, जब से आई थिंक ये जब से लॉन्च हुआ तभी से। Education, mister Surana is B A mechanical and M B A in finance. Okay, finance में इनका मास्टरी है। एक्सपीरियंस की बात करें तो prior to joining Mirae Assets A M C he was worked with A S K investment manager private limited. Okay, तो इनका एक्सपीरियंस पुराना एक्सपीरियंस है जो इन्वेस्टमेंट मैनेजर थे पीवी प्राइवेट लिमिटेड में। ओके, अगर इंटरव्यू की बात करें तो twenty one zero three sixteen twelve point twenty six point thirty six earning growth trajectory is intact despite involving macro risk. Okay, fund manager Mirae Assets emerging blue chip fund, हम इसके बारे में हम नहीं देख रहे, हम अपने फंड मैनेजर के बारे में देखा वो क्या करता है एंड उसका रिकॉर्ड क्या है वो हम देखते हैं। ओके, जैसे मैंने बोला फंड मैनेजर पे ही डिपेंड करता है किस फंड को कैसे ग्रो करता है, क्योंकि आप उसके रिकॉर्ड देख सकते हो, क्योंकि जब से उसने फंड को हैंडल कर रहा है, ओके, तो तब तक उसने कैसा रिटर्न दिया। ओके, सपोज़ एक साल बाद अगर फंड मैनेजर चेंज होता है, अगर सपोज़ अभी तक चार साल तो ये फंड मैनेजर ने अच्छा चलाया, बट एक साल बाद अगर फंड मैनेजर चेंज होता है तो देन उसे कैसे ट्रीट करेंगे, मतलब वो वो फंड को कैसे लेके जाएगा, अच्छा लेके जाएगा, बुरा लेके जाएगा, नहीं बता सकते। तब उस टाइम पे आपको पूरा मार्क पूरा वॉच रखना पड़ेगा कि उस टाइम वो फंड को कैसे मैनेज करता है, वो कोई कोई ऐसा इन्वेस्टमेंट तो नहीं करते जिसके अंदर आपका लॉस हो। मतलब आप उसमें अगर वो लॉस कर रहा है तो उसका लॉस आपका लॉस एक ही लॉस है।
सो ये था Mirae asset tax saving fund का जिसमें मैंने इन्वेस्ट किया हो। और मैं आपको भी अगर मेरा एडवाइस लोगे तो मैं आपको भी ये बोलूँगा कि आप SIP करें बट अमाउंट इंक्रीज़ करके करें। ओके, क्योंकि mutual fund में मिलता है कंपाउंडिंग इंटरेस्ट। ओके, इसलिए वैल्यू बहुत ज़्यादा रहता है। ओके, क्योंकि कंपाउंडिंग में फ़ायदा रहता है कि एक लॉन्ग टर्म होल्ड करोगे तो कंपाउंडिंग में आपको अच्छा रिटर्न मिलेगा। और हाँ, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, जब भी SIP करते हो तो SIP करते समय एक भी इंस्टॉलमेंट मिस नहीं होना चाहिए। ओके, रीज़न क्योंकि जब कंपाउंडिंग कैलकुलेट होता है तो उसमें एक भी गैप नहीं आना चाहिए, देन ओनली आपको कैरी फॉरवर्ड होते रहेगा पूरे अमाउंट। और जिस दिन आपका गैप गिरा तो वो वहीं एक एग्रीगेट टोटल हो जाएगा। सपोज़ मैं ये महीने में हज़ार भरा, मेरे को रिटर्न आया टेन परसेंट। ओके, हज़ार का टेन परसेंट कितना हुआ, हंड्रेड रुपीज़। ओके, मुझे टेन, टेन हंड्रेड रुपीज़ आया तो मेरा अमाउंट हुआ one thousand one hundred. Okay, then one thousand one hundred पे मुझे बाकी इस महीने का इंटरेस्ट लगेगा। ओके, तो अकॉर्डिंगली ये इंक्रीज़ होगा। तो अगर आपको कंपाउंडिंग इंटरेस्ट नहीं मालूम तो आप यूट्यूब पे देख सकते हो कंपाउंडिंग इंटरेस्ट के वीडियोस क्या होते हैं, कंपाउंडिंग इंटरेस्ट क्या होता है, आपको ये पूरा क्लियर हो जाएगा कंपाउंडिंग इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है। ओके, तो अब हम देखते हैं अपना सेकेंड फंड जो वो भी काफ़ी अच्छा है। जब मैंने उसे देखा था वो ट्वेंटी वन पे ट्रेड, उसका एन ए वी ट्वेंटी वन था एंड आज के दिन में उसका N A V Mirae asset से भी ज़्यादा है। ओके, तो चलिए देखते हैं। सो, तब हम देख रहे हैं अपना दूसरा फंड जिसका नाम है टाटा डिजिटल इंडिया फंड, जो डायरेक्ट प्लान है। ओके, ये कोई ई एल एस एस नहीं है, टैक्स सेविंग फंड नहीं है, नॉर्मल डायरेक्ट प्लान है। ओके, इस पर कैसे टैक्सेबल लगेगा, इस पर कैसे टैक्स कैटेगरी है, क्राइटेरिया क्या है, सब हम देखेंगे। ओके, और इस पे अगर हम एक एग्जांपल इन्होंने, जैसे मैंने अपने मिराई एसेट्स का बताया था, जब अगर उसमें वन लाख करते हो तो आपको वन ट्वेंटी सेवन मिलता था, बट यहाँ पे अगर वन कर रहे हैं तो आपको सीधा one point forty one lakh का इन्वेस्टमेंट है। एंड इसी में अगर टेन थाउजेंड का SIP करते हो तो आपको वन पॉइंट थर्टी फोर लाख का था। ये वन लाख का आज, आज से एक साल तक का इन्होंने बताया है। ओके, आप दोनों चीज़ों में देखोगे तो ई एल एस एस से ज़्यादा है। रीज़न क्यों? क्योंकि E L S slow grow होता है, बट वो एक बोलते हैं ना एक एडवांटेज पर्पस रहता है कि फंड टैक्स सेविंग के लिए रहता है, इसीलिए वो उसका रेट हमेशा आपको इससे कम ही मिलेगा और ये सब फंड्स हमेशा आपको ज़्यादा मिलेंगे। ओके, अब इसके बारे में देखते हैं क्या है suitability. This fund, this is a fund that invest mainly in shares of company in the information technology sector. तो आपको देखो Tata digital, digital India fund नाम से ही मालूम पड़ जा रहा है कि ये सब आईटी सेक्टर्स को कवर करता है। ओके, तो इसके जो फंड्स में रहेंगे, हम नीचे जो देखेंगे वो सब आईटी सेक्टर्स के फंड्स रहेंगे, क्योंकि आईटी सेक्टर जब से लॉकडाउन लगा एक अच्छा बूम मिला है, अच्छा ग्रो मिला है और वो अच्छा इंक्रीज़ हुआ है।
उसने ऑलमोस्ट डबल किए है अपने सब शेयर्स प्राइस को। तो आईटी सेक्टर्स फ्यूचर में आईटी का ही रहने वाला है पूरा ट्रेंड। तो आईटी सेक्टर नीचे जाने की तो कोई बात ही नहीं होती। तो ये एक अच्छा शेयर है और ये आपको एक अच्छा रिटर्न दे सकता है फ्यूचर में as a long term hold करोगे तो। ओके, अब आगे देखते हैं। We believe that investors should avoid fund that have a narrowly defined investment mandate such as this one. Okay, but कैसे है कि ये सब आईटी सेक्टर से एक डिसएडवांटेज भी है। अगर सपोज आपको मालूम है कि आईटी सेक्टर आगे जाके ऊपर जाएगा, बट वो आगे जाके जाएगा, आप फ्यूचर किसी ने प्रिडिक्ट नहीं किया है, बट ये फंड में खाली आईटी सेक्टर मिलेंगे आपको। तो बोलते हैं ना, ज़्यादा डाइवर्सिफाई नहीं है फंड्स। जैसे एक ही एक ही आईटी सेक्टर में इन्वेस्टेड है, जब पूरा आईटी सेक्टर भागेगा तब आप आपका भी फंड का एनएवी बढ़ेगा। अगर पूरा आईटी सेक्टर गिरे आईटी सेक्टर गिरेगा तो आपका भी पूरा फंड, मतलब आप भी डाउन रहोगे। तो प्योरली डिपेंड ऑन आईटी है। अगर इसी में सपोज बैंक है और स्टील है सेक्टर है, तो सपोज आईटी सेक्टर नीचे है बट बैंक एंड स्टील ऊपर है, तो देन वो उसे होल्ड करेगा ऊपर। तो वो सिनेरियो में एक डिसएडवांटेज है इधर, क्योंकि इसमें ऐसा सिनेरियो पूरा आईटी सेक्टर है, वही अगर पूरा आईटी सेक्टर भागा तो आप प्रॉफिट में, अगर आईटी सेक्टर नीचे तो आप लॉस में। ओके, उसके बाद देखते हैं investment mandate such as in this one instead they should invest in flexi cap funds which provide a complete freedom to the fund management team to invest in companies from which is expecting minimum maximum gains. Okay, तो वही जैसे मैंने बोला कि ये ऐसा एक फिक्स है, बट आप कंपनी को ऐसा अलाउ करना चाहिए कि वो हर एक हाइब्रिड फंड्स में डाल सके, मतलब हर एक इक्वली हर एक सेक्टर्स में इन्वेस्ट कर सके जहाँ से उन्हें अच्छा गेन निकल के आ रहा है। But if you do not if you do invest you must do so only through the SIP route. जैसे मैंने बोला SIP रूट से ही करना है कि SIP में ही फ़ायदा है। Warning, do not invest in this or any other technology sector fund if you needed to random your investment in less than seven year. इसमें एक वार्निंग भी है, do not invest in this or any other technology sector fund if you need to redeem your investment in less than seven year. तो हमने ने मिराए एसेट्स में देखा था कि थ्री इयर्स तो मिनिमम रखना है और पाँच साल के लिए आपको होल्ड करना है, देन ओनली आपको एक अच्छा रिटर्न मिलेगा। बट इसके अंदर तो सेवन ईयर का क्राइटेरिया है, अगर आपको अच्छा रिटर्न चाहिए तो आपको एटलीस्ट सात साल तक रहना है, उससे पहले रिडीम नहीं करना है। ओके, अब टैक्सेबिलिटी देखते हैं। ओके, टैक्सेस कैसे लगेंगे? अगर टैक्सेबिलिटी की बात करें, if the if the mutual fund units are sold after one year From the date of investment and gain up to 1 lakh in the financial year are exempt from tax. Gain over 1 lakh are tax at the rate of 10%. Same है, मिराए एसेट्स का भी यही है एंड, uh, टाटा डिजिटल का भी सेम है। अगर आप 1 लाख के अंदर का आपका इनकम रहेगा, जो भी बेचने के बाद गेन निकलता है, तो आपको कोई टैक्स, सॉरी, आपको, अ, फ-, अल-, उसका टैक्स अलग लगेगा। बट अगर आप 1 लाख के ऊपर अगर गेन करते हो तो 1 लाख के ऊपर वाला जितना अमाउंट है, सपोज आपने, अ, गेन किया है 1 लाख ट्वेंटी, तो जो ट्वेंटी, ट्वेंटी थाउजेंड है उसके ऊपर 10% लगेगा, जो होता है two thousand rupees, two thousand आपका चार्जेस लगेगा। बट अगर आप अगर 1 लाख के अंदर रहे और आप रिडीम करते हो एंटायर इन्वेस्टमेंट, तो आपको 15% से उसका टैक्सेस पे करना रहेगा। Okay, if the mutual fund units are sold within 1 year from the date of investment, entire amount of gain is taxed and at the rate of 15%। और वो पूरा अमाउंट आपको टैक्स होगा एट द रेट ऑफ कितना, 15%। No tax is to be paid as long you continue to hold the unit. और उस, अ, जब तक आप होल्ड करते हो तब तक आपको कोई टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, अ, क्योंकि ये होल्डिंग पे कोई टैक्सेस नहीं लगते। जब आप सेल करोगे तभी आपको ये देखना है कि आपका इन्वेस्टमेंट के ऊपर कितना है। ओके, अगर आप देख सकते, मैंने जो अपना ई एल एस एस देखा, मैंने अगर ये रिडीम करूँ, ओके, ये पॉइंट पे रिडीम करूँगा, आप ये भूल जाओ कि वो ई एल एस एस है। अगर मैं रिडीम करता हूँ तो देन मेरे को पूरे अमाउंट पे फ-, जो मेरा 38,000 या दिख रहा था अराउंड, उस पर मेरे को, अ, 15% का टैक्स पे करना पड़ेगा। ओके, अब आगे देखते हैं dividend. Dividend are added to the income of the investors and tax according to their respective tax slab. Further, if an investor di-, uh, dividend income, uh, exceeds 5,000 in a financial year, the fund house also deducts a TDS of 10% before distributing the dividend. तो ये सेम ही है कि अगर आपको अगर कोई डिविडेंड इनकम गेन होता है तो आपका वो 10% के हिसाब से डिडक्ट होगा। ओके, तो अगेन हम देखेंगे basic detail, performance, portfolio, fund manager. Okay, जैसे कि हम प्रीमियम मेंबर नहीं है वैल्यू रिसर्च के, तो हम पहला पॉइंट नहीं देख सकते। ओके, बेसिक डिटेल्स के बारे में देखते हैं। ओके, तो अगर हम इसकी बात करें तो 0.04 का है और ग्रोथ देख सकते हो 42.1293 का। ओके, ग्रोथ काफ़ी अच्छा है। ओके, फंड हाउस की बात करें तो Tata mutual fund, okay, launch date दिसंबर 2015, तो हमारा मेरा एसेट्स भी दिसंबर का ही लॉन्च था, बट ये उससे बेटर रिटर्न दिया अभी तक।
रिटर्न सिंस लॉन्च 25, हमारा कितना था, 20% था। ओके, बेंचमार्क निफ्टी आईटी हमारा क्या था, निफ, आ, जो हम मिराई एसेट्स में किए थे उसमें निफ्टी 500 था। ओके, और ये निफ्टी आईटी क्योंकि ये पर्टिकुलर आईटी सेक्टर को टारगेट करता है। ओके, रिस्कोमीटर वेरी हाई, क्योंकि हमारा तो हाई था, ये वेरी हाई क्यों, क्योंकि एक ही सेक्टर टारगेट हो रहा है इसीलिए। एसेट्स की बात करूँ तो फाइव वन फिफ्टी एट करोड़ का है फेब ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक। एक्सपेंसेस की बात करें ज़ीरो पॉइंट थर्टी फाइव परसेंट का है। रिस्क ग्रेड दिया नहीं गया है, रिटर्न ग्रेड नहीं दिया है। एंड टर्नओवर की बात करें तो thirty two point eight seven. Okay, अब मिनिमम इन्वेस्टमेंट इसमें फाइव थाउजेंड है, उस पर आप थाउजेंड का इंस्टॉलमेंट हर महीने का SIP कर सकते हैं। Minimum S, S I P amount one fifty है, number of cheque twelve, minimum withdrawal five hundred है, मिनिमम बैलेंस फाइव हंड्रेड चाहिए हमें। ओके, अब मैं ये समझाता हूँ। तो अगर आप कब, अगर सपोज़ मेरे को अगर लेना है, ये फंड के ऊपर इन्वेस्ट करना है, तो मुझे कर, क्या करना होगा, तो मुझे first of all minimum investment मुझे फाइव थाउजेंड करना रहेगा फर्स्ट मंथ में। एंड अगले, अगले महीने से मैं अगर सपोज़ मैं बोलता हूँ मुझे फाइव थाउजेंड का करना है SIP, देन मैं फाइव थाउजेंड तो पहले मंथ में भरूंगा ही, एंड देन उसके हर महीने में फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड का मेरा इंस्टॉलमेंट रहेगा। जो पहला फाइव थाउजेंड रहेगा वो इंस्टॉल एज ए इंस्टॉलमेंट नहीं रहता है, वो फंड स्टार्ट करने का अमाउंट है। फिर उसके बाद, मिनिमम एडिशनल अमाउंट जो दिया है thousand, two thousand, three thousand, five hundred, आपको जो भी ऐड करना है कर सकते हो। Okay, minimum S I P investment जो है वन फिफ्टी रुपीज़ का है और मिनिमम चार्ज वगैरह हमने डिस्कस कर दिया। इसमें लॉक इन पीरियड है क्या? नहीं। एग्जिट लोड, यहाँ पे एग्जिट लोड है, मेरा एसेट्स में एग्जिट लोड नहीं था, ज़ीरो था। इसमें एग्जिट लोड है जो zero point two percent of redemption within thirty days. Okay, तो यहाँ पे आपको चार्जेस भी भरना पड़ेगा जब आप एग्जिट करोगे। तो आप देख सकते हो डिफरेंस आपको मालूम पड़ जाएगा कि मेरे ई एल एस एस में और इसमें क्या है। आप देख सकते हो तो मेरा प्रॉफिट कम था, बट मेरे ये सब चार्जेस या एग्जिट लोड चार्जेस नहीं था। ओके, और कोई मिनिमम इन्वेस्टमेंट मेरा थाउजेंड था, इधर फाइव हंड्रेड था, इधर तो फाइव थाउजेंड है मिनिमम, आपको पहले डालना ही है। ओके, तो वो सब टैक्सेस अगर बड़ा एक अमाउंट होता है तो वो एक ही बात हो जाती है, आप चाहे ये करो या वो करो, क्योंकि जब आप टैक्सेस भर रहे हो मैं टैक्सेस नहीं भरूंगा। और मेरे को तो एडवांटेज है क्योंकि मैं उसे अपने आईटी में भी दिखा सकता हूँ, इनकम टैक्स में भी शो कर सकता हूँ कि मेरा ये एक ई एल एस एस का फंड है। ओके, इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी की बात करें, this scheme seeks a long term capital appreciation by investing at least eighty percent of its net asset in equity, equity related instrument of the company's information technology sector in India. तो यह मेजरली आईटी सेक्टर्स की बातें हो रही है। परफॉर्मेंस की बात करते हैं, ओके, तो हम SIP की बात कर रहे हैं, बाकी किसी की बात नहीं करेंगे।
तो देख सकते हो निफ्टी के ऊपर इन्वेस्टमेंट अगर 27 है तो नेटवर्थ ऑफ इन्वेस्टमेंट 49 हो गया। ओके, ऑलमोस्ट डबल होने के नज़दीक में है वो। ओके, अगर हम बात करें ईयरली डेटा तो माइनस में है, वन डे का ऐसा हम लोग ईयर का ही देख लेते हैं। ओके, फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट ईयर में 40% का रिटर्न था। थर्ड ईयर में टाटा डिजिटल की बात कर रहा हूँ 37 था एंड फाइव ईयर में thirty, thirty four point seven two. Okay, अगर वहीं पे हम आईटी सेक्टर को कंपेयर करें, आईटी सेक्टर की बात करें तो देख सकते हो आईटी, पूरा आईटी सेक्टर 29% था बट वो 40% है। पूरा आईटी सेक्टर 33 है, 37 था, 31 वो 34 था। तो हर एक, हर एक सेक्टर में ये अब मतलब ईयर, हर ईयर आईटी से भी अच्छा परफॉर्म कर रहा है इनका इन्वेस्टमेंट उस तरीके से। ओके, रैंक विद कैटेगरी की बात करें तो थ्री, फर्स्ट ईयर में टू है, थ्री ईयर में टू और उसके बाद one. Okay, number of funds, कितने फंड्स होल्ड करते हैं? खाली पाँच फंड्स। ओके, पाँच फंड्स होल्ड करते हैं। ओके, अब पीयर्स देख लेते हैं कि सेम, सेम इन्वेस्टमेंट प्लान और कौन से कंपनी का। हम इसके पीयर्स कंपनी देखते हैं जो सेम इसी की तरह से डील करते हैं। तो Tata digital India fund, okay, I C I C I Prudential technology fund, Aditya Birla Sun Life, S B I technology, Franklin India. Okay, and मैं एक अगर एडवाइस करूँगा, हम फ्रैंकलिन इंडिया को भी रिव्यू करेंगे, ये भी एक अच्छा फंड है जो लॉन्ग टर्म से है हमारे मार्केट में और रिटर्न भी अच्छा है, इसे भी हम डिस्कस करेंगे। ओके, बेस्ट परफॉर्मेंस की बात करो तो वीक वाइज देखेंगे, month wise, quarter and yearly. Okay, तो वीक में 10.79, मंथ में 21 है जो डबल हो जा रहा है, क्वार्टर में 43.43 है एंड ईयर में सीधा ट्रिप, ट्रिपल है 139.49 का। तो सिंपल सा ये देख के यही लॉजिक लगा सकते हैं, जो ईयरली जो रिटर्न रहता है वो काफ़ी अच्छा है as compare to short term. Okay, worst performance की बात करें तो 18.82, 31.37, 27 एंड 25। तो देख सकते हो वर्स्ट परफॉर्मेंस भी ईयर का इसका 25.02 है और रिटर्न क्या 130, रिटर्न जो 139.49 है। तो better and best option for long term के लिए ही अच्छा है। ओके, अब हम रिस्क मेजर्स देखते हैं इसके, टाटा डिजिटल डायरेक्ट जी का। बट ये बोलते हैं ना रिस्क मेजर तो है इसमें, बट हम ये इग्नोर कर सकते हैं, एज अ लॉन्ग टर्म में हमें इसे रिव्यू करने की ज़रूरत नहीं है उतना। ओके, फंड देखते हैं इनके फंड्स एलोकेट कैसे। इक्विटी में मेजॉरिटी इक्विटी है एंड कैश एंड चेक जो है इनका बहुत ही कम पोर्शन है। नंबर ऑफ स्टॉक्स की बात करूँ तो 39 स्टॉक है, जो टॉप 10 स्टॉक्स है जो 70.67 का इनका रिटर्न जनरेट करता है, टॉप 5 करता है 53 का एंड टॉप 3 92.55% रिटर्न देता है।
पोर्टफोलियो की पीबी की बात करें तो 6.76 है एंड पोर्टफोलियो की पीई की बात करें तो 30.01 है। तो ये काफ़ी अच्छा है as a long term view में। ओके, अब पोर्टफोलियो एग्रीगेट की बात करते हैं। ओके, इसमें mid, large and small and tiny कितने हैं, तो टोटल फंड्स इनके पास है two lakh two thousand six hundred and thirty five crore का। कैटेगरी है three lakh sixty four two forty three crore की। ओके, अब इसमें मिडल, बड़ा एकदम जायंट, लार्ज, मीडियम, स्मॉल। तो जायंट में अगर हम बात करें तो 56.73 है और कैटेगरी में 70.89। लार्ज कैप में अगर बात करें तो 23.34 और 20.61 है। मिड कैप में बात करें तो 12.72 है एंड कैटेगरी में 5.72। स्मॉल कैप में बात करें तो 7.21 है एंड कैटेगरी में 6.03 और टीनी में बात करें तो 0.33% का है। तो ये इसका पोर्टफोलियो एग्रीगेट था। ओके, अगर हम अब सीधे इसके टॉप होल्डिंग्स देख लेते हैं तो जैसे मैंने बताया कि एक प्योरली आईटी सेक्टर्स को बिलोंग करता है ये कैटेगरी, तो देख सकते हो आपको पूरा आईटी सेक्टर दिखेगा। Infosys, Tata T C S, H C L, Tech Mahindra, Bharti Airtel एक कम्युनिकेशंस का है इसके अंदर, Mphasis, Precious System, Wipro, L N T, Corfrock, L N T technology service, Mindtree, client, Birla soft, सब आईटी सेक्टर इसमें भरे पड़े हैं। ओके, जो इसके जितने भी है सब आईटी सेक्टर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड है, जो आईटी सेक्टर कहलाते हैं वो सब इसके अंदर है। तो इसलिए ये एक बोलते हैं ना थोड़ा सा रिस्की है कि अगर आईटी सेक्टर नीचे जाएगा देन ओनली ये नीचे जाएगा, बट आईटी सेक्टर जब तक ऊपर रहेगा तब तक ये फंड ऊपर रहेगा एंड बहुत ही अच्छा रिटर्न देगा। ओके, अब फंड मैनेजर के बारे में देखते हैं। किसी भी फंड को मैनेज करने वाला बंदा सही रहेगा देन ओनली प्रॉफिट देगा, वरना नहीं देगा। कौन सा भी फंड ले लो, जब तक फंड मैनेजर अपना बेस्ट नहीं देता तब तक फंड भी अपना बेस्ट नहीं देंगे। फंड मैनेजर की बात करें तो है Meeta Shetty, since November nine two thousand eighteen. Education की बात करें तो Meeta Shetty is a bachelor in economic and C F A charter holder. Experience की बात करें तो prior joining to Tata mutual fund she was worked with Kotak securities, H D F C security, A M S C E C, Asian market securities, Dalal and Broacha stock broking and Karve stock broking. तो एक्सपीरियंस काफ़ी बहुत ही अच्छा है एक्सपीरियंस के मामले में, और इतने सारे जगह काम करने का एक्सपीरियंस है तो मेरे हिसाब से फंड को मैनेज करने का भी काम इनके लिए काफ़ी इजी रहेगा, क्योंकि एक्सपीरियंस इनके पास वो लेवल का है। ओके, और कौन से फंड मैनेज करते हैं? Tata India pharmacy, pharma and health care, Tata large and mid cap fund, Tata Nifty India digital and E T F, Tata Nifty India digital E T F, ये सब भी स्टॉक्स सॉरी फंड्स ये हैंडल करते हैं। तो किसी भी बोलते हैं ना, एक लीडर जो रहता है वो प्रॉपरली अगर अपने हर एक एम्प्लॉय को लेके चले, हर एक फ़ंड को बराबर अगर ये लेके चले तो ये फ्यूचर में एक अच्छा रिटर्न देगा और अपने होल्डर्स को भी एक अच्छा रिटर्न देगा। सो अब हम आ गए अपने तीसरे फंड पे, जो हमारा ये आखिरी फंड है जो डिस्कस करने वाले हैं, जो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव ही हम सब बता रहे हैं। तो तीसरा फंड का नाम है DSP natural resources and new energy fund. Okay, ये नाम से आपको मालूम पड़ जाएगा इस किसमें डील कर रही है। ओके, अगर इसमें अगर वन लाख इन्वेस्ट किया रहता तो उसका वैल्यू था one thirty two and monthly SIP का वैल्यू था one thirty seven lakh, one point one thirty seven lakh. Okay, तो इन्वेस्टमेंट SIP में इसमें ज़्यादा है। ओके, अब इसमें सूटेबिलिटी देखते हैं, क्यों लेना चाहिए और क्या करना चाहिए। This is a fund that invest mainly in the shares of company operating in the natural resources and energy sector. तो जितने भी energy sector, natural resources sector है, वो सब फंड्स इनके अंदर इंक्लूडेड है। अगर मैं, अगर आप एक व्यू बना के चलो, जैसे कि तीन सेक्टर्स पकड़ो, जैसे first IT sector, natural resource sector और एक तीसरा जो हाइब्रिड जो मिक्स रहेगा। तो अगर फ्यूचर मुझे मालूम है इन तीन में अगर रोटेट होने वाला है, जैसे IT sector आगे जाके बहुत ही ग्रो होगा, तो एक IT sector, resources and power वाला सेक्टर हो गया एक, जो आगे जाके इसका भी बहुत एनहांस होगा, बहुत ग्रो करेगा। देन ये सब स्टॉक्स ऐसे फाइंड आउट करके इसमें लॉन्ग टर्म में डाल दो। आप, मैं नहीं बोलता कि पाँच हज़ार एक ही में डालो, आप डिवाइड कर दो fifteen fifteen fifteen, fifteen hundred fifteen hundred fifteen hundred तीनों स्टॉक्स में। ओके, अगर आगे जाके दो ने भी अच्छा रिटर्न दिया एंड अच्छा एंड अबो दिया, देन आपका पूरा, तीसरे ने नहीं दिया तो भी आप पूरा कवर कर लोगे। एंड ऐसा भी नहीं होगा कि तीसरा आपको देगा नहीं। ओके, वो भी एक गारंटी के साथ एक अच्छा रिटर्न निकाल के देगा। तो प्लानिंग के साथ इन्वेस्टमेंट, विदाउट प्लानिंग कोई इन्वेस्टमेंट नहीं चलेगा। प्लानिंग, फ्यूचर प्लानिंग बोलते हैं ना, करते हैं ना, तो हर एक फ्यूचर का आगे सोच के करना है कि फ्यूचर में किस बात का, किस चीज़ का ज़्यादा डिमांड रहेगा एंड अकॉर्डिंगली आपको अपने फंड्स चूज़ करने हैं। तो we believe that investor should avoid fund that have narrowly defined investment mandatory such as this one. तो बेसिकली जैसे हमने IT sector का देखा था, सेम ये पावर सेक्टर है, तो यहाँ पे भी वो बोल रहे हैं कि ये एडवाइस नहीं कर रहे कि इसमें इन्वेस्ट करें जो एक ही चीज़, एक ही चीज़ों में डील करता है। They should invest in flexi cap funds which provide a complete freedom to the fund management team to invest in companies from which it expect maximum gain. तो ये वही बोलना चाहते हैं कि वो सब कंपनी में इन्वेस्ट करो जिसके अंदर मैक्सिमम गेन कर सके। But if you if you do invest you must do only through the SIP. Okay, आप अगर कर रहे हो तो SIP करना। Okay, warning, do not invest in this और any other energy fund if you need to redeem your investment in less than 5 year. Okay, तो आप एक चीज़ देखें, तीनों फंड हमने देखा, उस तीनों में वार्निंग यही था कि आप 5 साल, 7 साल और 5 साल, मिनिमम आपको 5 साल तो किसी भी फंड को होल्ड करना है, देन ओनली एक अच्छा रिटर्न आपको देखने मिलेगा। ओके, टैक्सेबिलिटी देखेंगे हम तो if a mutual fund unit are sold after 1 year from the date of investment, gain up to 1 lakh in the financial year are expe-, uh, exempt from tax. Gain over 1 lakh are taxed at the rate of 10%. If the funds mutual if the mutual fund unit are sold within 1 year from the date of investment, entire amount of gain is taxed at the rate of 15%. No tax is to be paid as long you continue to hold the unit. Okay, तो सिंपली हमने तीनों में देखा, ये तीनों में एक कॉमन फैक्टर है जहाँ पे आपको बातें याद रखनी है। एक साल के अंदर अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट आपका प्रॉफिट में बेचते हो तो उस पर आपको 15% का देना पड़ेगा टैक्स, एंड उसके अगर कोई इन्वेस्टमेंट आप एक साल के बाद देते हो और उसके ऊपर 1 लाख के ऊपर अगर जितना अमाउंट रहेगा उसके ऊपर आप 10% दोगे। अब बात करते हैं डिविडेंड की। Dividend are added to the income of the investors and taxed according to their respective tax slabs. Further, if an investor uh, investor's dividend income exceeds rupees 5000 in the financial year, the fund house also deduct the TDS of 10% before distributing the dividend. तो अगर 5000 के ऊपर आपका डिविडेंड इनकम भी जाता है साल के अंदर तो आपको टीडीएस देना पड़ेगा 10% का before distributing the dividend. Okay, अब हम सेम वही basic performance portfolio fund manager के बारे में देखेंगे। तो बेसिक डिटेल्स में बात करें तो इसकी एनएवी जो है 64, जो बहुत ज़्यादा है। ओके, जो हमने देखा था वो हमारा अभी ग्रो होना बाकी है और ये ऑलरेडी एक अच्छे पोजीशन पे है, समझ जाओ। हमने हमारा कितना, मेरा एसेट्स का हमने देखा ट्वेंटी वन, अ, थर्टी वन था, उसका अराउंड थर्टी, थर्टी फोर या फोर्टी था एंड इसका 64 है। तो देख सकते हो ये काफ़ी एनएवी के मामले में काफ़ी बड़ा है। फंड हाउस का नाम है DSP mutual fund. Okay, launch date था 2013, जो हमारे फंड से 2 साल पहले ही आया और काफ़ी अच्छा मार्केट बनाया है। बेंचमार्क करें तो M S C I world energy ten ratio, ten by forty net try thirty five, S N, S N P B S E oil and gas try thirty five, S N P B S E metal try thirty. तो नेचुरल गैस में मेटल भी आता है हमारा। ओके, रिस्कोमीटर वेरी हाई। टाइप की बात करें ओपन एंडेड। एसेट्स की बात करें तो 784 करोड़। तो एसेट अगर आप देखोगे तो हमारे दोनों फंड से ये फंड में कम है। ओके, एक्सपेंस की बात करें तो one point fifteen percent fifteen percent का इसका एक्सपेंस रेशियो। रिस्क ग्रेड दिया हुआ नहीं है, टर्नओवर दिया हुआ thirty eight percent. Minimum investment इसमें 500 है, उस पर आप ऐड कर सकते हो 500 एंड SIP amount भी 500 है। ओके, लॉक इन पीरियड कुछ है नहीं, एग्जिट लोड भी नहीं है, तो एक यहाँ पे फ़ायदा है, एग्जिट लोड नहीं है। और मोस्ट रिसेंट डिविडेंड की बात करें तो टेन मार्च को मिला two point ninety nine triple zero का डिविडेंड मिला। इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी की बात करें, this scheme will invest in equities and equity related securities of the company, okay, domiciled in India and certain portion in companies those predominated economic activity is in a discovery, development, production or distribution of energy resources uh, via energy mining etcetera. Okay, performance की बात करेंगे तो हम SIP की बात करेंगे क्योंकि हम मैं प्रेफर करूँगा SIP ही किसी को भी। ओके, तो D S P natural D S natural resources and new energy direct जी की बात करें तो ईयरली फिफ्टीन पॉइंट थर्टी सिक्स है एंड वन का वन डे का वन पॉइंट थ्री है, टू वीक का टू पॉइंट फोर्टी एट है, मंथ का है एट एंड ईयर की बात करते हैं हम डायरेक्ट ईयर देखेंगे thirty two point two five का, twenty four and fifteen point three eight का है फाइव ईयर का। ओके, उसी उसी के कंपैरिजन में अगर देखोगे एस एन पी है, नेचुरल गैस का जो पूरा पोर्टफोलियो है जो ये ज़्यादा है। ओके, वो काफ़ी बेटर परफॉर्म किया है। रैंक विद कैटेगरी की बात करें तो one two and two, five year में two, number of funds holding two two two, दो दो फंड्स होल्डिंग है। अगर इसकी पीएस कंपनी की बात करें तो कोई पीएस कंपनी नहीं है इसका, तो ये एक बहुत ही बड़ी बात है कि इस पर कोई पीएस कंपनी नहीं है, तो एक अच्छा वन साइडेड परफॉर्मेंस दे सकता है ये। बेस्ट एंड वर्स्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो वीक की बात करें तो है twelve point zero seven, month की बात करें ट्वेंटी एट पॉइंट सिक्स one है, क्वार्टर की बात करें तो forty three point zero seven and year की बात करें तो वन ट्वेंटी एट है। और वर्स्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो nineteen point thirty, thirty five point seven eight, thirty nine point seven nine, thirty nine point two one. तो आपने नोटिस किया रहेगा तीनों पार्ट में गेन ईयरली वन थर्टी एट है बट लॉस ईयरली कितना है उतना नहीं है, लॉस ईयरली कम है। तो आप सोच सकते हो क्यों इसे बोला जाता है कि आप ईयरली इसे होल्ड करो, ना कि शॉर्ट टर्म के लिए होल्ड करो। ओके, रिस्क मेजर्स के बारे में हम नहीं डिस्कस करेंगे, पोर्टफोलियो की बात करते हैं अभी। Equities and cash and cheques का इनका पोर्टफोलियो है। नंबर ऑफ स्टॉक्स काफ़ी लिमिटेड है, ट्वेंटी वन स्टॉक्स खाली होल्ड करते हैं, जिसमें से टॉप टेन इनको sixty one point two five दे रहा है, टॉप फाइव दे रहा है forty three point eight four, top three sectors दे रहा है सेवेंटी सिक्स पॉइंट थर्टी। अगर पीबी रेशियो की बात करें तो वन पॉइंट फाइव टू का है। पोर्टफोलियो पीई रेशियो की बात करें तो सेवन पॉइंट इलेवन का है। ओके, और एग्रीगेट बात करें giant, large, medium and small cap and tiny, tiny का तो कोई है ही नहीं। तो जायंट में twenty nine point four six और लार्ज कैप में thirty three point two nine, mid cap में thirty three point four five, small cap में थ्री पॉइंट एट एटी। तो थोड़ा फास्ट बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ी हो चुकी है, ओके, इसलिए थोड़ा फटाफट ये चीज़ें कवर कर रहा हूँ मैं, तो आप थोड़ा कंसंट्रेट ज़्यादा रखना इस चीज़ में, ओके। तो कैटेगरी की बात कर लिए हम, सेक्टर्स की बात देख लेते हैं कौन कौन से सेक्टर्स इनके में है, कंपनीज कौन कौन सी कंपनीज इन्वेस्टेड है। तो Hindalco, Black Rock, Tata Steel, Jindal Steel, Black Rock Global Funds, Reliance Energy, GAIL, Bharat pet, Petroleum, Hindustan Zinc, Gujarat State Oil and Natural Gas Corporation, N N M D C, Gujarat Gas, Hindustan Petroleum, A P L, Apollo Tubes, Indraprastha Gas, Petronet C N G, Gujarat Development and Corporation, Indian Oil Corporation, Shyam Metallic, J J S W Steel, National Aluminium Company, Mahanagar Gas. तो कंपनी से मालूम पड़ गई steel, gas and metal sector he cover है इसके अंदर। और अगर फ्यूचर में इनका डिमांड बढ़ता है, अगर ये इंक्रीज़ होते हैं तो एक अच्छा रिटर्न जनरेट करके देंगे। ओके, फंड मैनेजर के बारे में देखते हैं। इनके फंड मैनेजर का नाम है Rohit Singhania. Since first Jan 2013 से ये फंड को मैनेज कर रहे हैं। तो Singhania is an M M S. Okay, experience की बात करें तो prior to join D S P A M C he he has worked with H D F C Security Limited and I L N F S Investment Limited. Okay, तो ऑलरेडी इसका इनका बैकग्राउंड है इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, जहाँ पे इनका एक अच्छा एक्सपीरियंस रह चुका है और फंड को ये मैनेज कर रहे हैं। तो बेसिकली ये हमने तीन फंड्स हमने डिस्कस किए हमारे। हमने बात किया Mirae Assets tax saving E L S S का, एक ई एल एस हम बात किए, एक हमने मिक्स ब्रीड बात किया जो था हमारा टाटा जो आई टी में डील करता है, एंड हमने थर्ड वाला जो बात किया ये नेचुरल गैसेस में डील करता है। तो ये तीन फंड्स हैं। ओके, ये तीन सेक्टर्स के मैंने बताया, एक हाइब्रिड में था, एक आईटी सेक्टर्स को फोकस किया, एक नेचुरल गैस को फोकस कर रहा है। तो तीनों सेक्टर में अगर आप थाउजेंड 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 का इन्वेस्टमेंट रखते हो और मंथली थ्री थाउजेंड का रहेगा तो आप एक अच्छा रिटर्न जनरेट कर सकते हो एंड फ्यूचर में भी एक अच्छा वेल्थ क्रिएट कर सकते हो। अगर वेल्थ क्रिएट भी ना होता है तो भी आपकी एक जो मुद्दल अमाउंट है वो मिलना ही मिलना है, आपको इसकी गारंटी है। तो एक अच्छा इन्वेस्टमेंट है mutual fund, जिस जो नए हैं मार्केट में उनके लिए तो बेस्ट है। फ़िलहाल दो तीन साल वो इन्वेस्ट करे, वो पैसा जमा करे एंड देन मार्केट में एक ट्रेडिंग के लिए ट्रेडिंग के लिए उतर सकते हैं। तो जैसे बोलते हैं ना, अगर आपको पैसा जमा करना है उस पर इंटरेस्ट भी, उसमें रिटर्न भी चाहिए, देन आप mutual fund कर सकते हो। बट Mutual fund आपने एक बात नोटिस की रहेगी कि mutual fund वही mutual fund है, कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, अगेन वो सब इक्विटीज़ में कर रहे हैं। तो जो स्मार्ट पर्सन है, जो स्मार्ट पीप बोलते हैं ना लोग हैं, वो क्या करते हैं, तो उनको mutual fund की ज़रूरत नहीं है। करना इन्वेस्टमेंट ही है ना, पंद्रह साल के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो वो पंद्रह कंपनी को मैं मैं ही करता हूँ इन्वेस्टमेंट। अब उससे होगा क्या, उससे ये होगा कि उसमें जितने भी डिविडेंड मिलेगा वो मेरा प्रॉफिट, उसमें जितना भी बोनस एंड ऑल जो भी मिलेगा वो सब मेरा प्रॉफिट। तो उसमें मेरे पास कोई फंड मैनेजर नहीं है जो अपना चार्जेस लेगा, वो ईच एंड एवरीथिंग मेरा रहेगा एंड वो पूरा मैं हैंडल करूँगा। तो अगर मैं दस पोर्टफोलियोज़ पकड़ लेता हूँ, मैं पाँच सपोज़ मैं दो बैंक ले, दो बैंक के एक अच्छे हाई बैंक के अंदर इन्वेस्ट करता हूँ, दो अच्छे IT sectors में इन्वेस्ट करता हूँ, दो पावर सेक्टर में इन्वेस्ट करता हूँ, दो metal metal sectors and steel sectors में इन्वेस्ट करता हूँ। ऐसे दस शेयर्स मैं सेलेक्ट करता हूँ and then and regular basis पे हर महीने का सपोज़ मैं टेन थाउजेंड उनमें इन्वेस्ट करता हूँ इक्वली। वो कोई भी प्राइस रहने दो शेयर का, मेरे लिए वो शेयर का प्राइस मैटर नहीं करेगा। एज अ मैं इन्वेस्टमेंट कोई भी प्राइस पे मैं उसे हर महीने दो, हर महीने इक्वली डिवाइड करके मैं पाँचों शेयर्स में डालूँगा। एंड ऐसे ही अगर मैं फिफ्टीन ईयर्स के लिए करता हूँ तो बात मान लेना, ये जो mutual fund देख रहे हो ना, इसे डबल या ट्रिपल आपके पास वैल्यू उसका रहेगा। ओके, बस हाँ, आपको अपना रिसर्च रखना पड़ेगा, टाइम टू टाइम कंपनीज में क्या चेंजेस हो रहा है आप चेंज कर सकते हो। अगर कंपनी डूब रही है, आगे जाके रिटर्न नहीं देगी तो आप वो फंड से पैसा निकाल के डाल के एंड वापस एक रेगुलर आपको मॉनिटरिंग करना पड़ेगा। मतलब खाली mutual fund में एक ही एडवांटेज है, आपको देखना नहीं है, कुछ भी रिसर्च नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है, आपको खाली मंथली का पैसा डालना है। बट जब आप खुद का पोर्टफोलियो बनाओगे तो आपको पूरा रिसर्च करना पड़ेगा, ईच एंड एवरी डे आपको वो देखना पड़ेगा कंपनी में क्या न्यूज़ है, क्या है, गुड बैड सब देखना पड़ेगा। ओके, तो ये था एक mutual fund पे शॉर्ट वीडियो। अगर आपको और भी कोई mutual fund का डिटेल्स चाहिए रहेगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पिन कर सकते हो एंड uh, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा एंड आपको पूरा डिटेल प्रोवाइड करूंगा। तो वीडियो अच्छा लगा रहे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना एंड ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को हिट करना।